सो, दोस्तों ये मेरा एक ब्लॉगर है जैसे कि आपके सामने है एंड यहाँ पर आप Traffic देख सकते हैं। ये जो Traffic आपको नजर आ रहा है ये Traffic मैं किस तरीके से लेकर आया हूं और आप भी किस तरीके से लेकर आ सकते हैं। आज मैं आपको तीन ऐसे प्लेटफॉर्म बताने वाला हूं जिसके थ्रू आप सेम टू सेम ये Traffic लेकर आ सकते हैं। एंड इस Traffic के थ्रू मैंने जो अर्निंग की है वो अर्निंग आप यहां पर देख सकते हैं। ये मेरी अर्निंग है जो मैंने इस Traffic के थ्रू ली है और ये मेरा ब्लॉगर है जो मैंने बनाया था बिल्कुल फ्री में। आप भी ऐसा ही बिल्कुल फ्री में अपना एक ब्लॉगर बनाकर इतना Traffic लेकर इतनी ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। सो, इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट ट्रिक बताने वाला हूं कि इतना Traffic आप किस तरीके से ले सकते हैं और इतना ऑनलाइन अर्निंग आप कैसे कर सकते हैं। How to get free traffic for website to earn big free website traffic 2024 blogger traffic proof मैं आज आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूं। ब्लॉगर का ये मेरा प्रूफ है जो मैंने आपको अभी यहाँ पर व्यूज नजर आ रहे हैं आपको, ये व्यूज मैंने इसी ट्रिक से लिए हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना एक ब्लॉगर बना लेना है। उस ब्लॉगर में एक अच्छी सी आपको थीम लगा लेनी है, जैसे मैंने ये थीम ली है। आपको गूगल पर काफी सारी थीम्स मिल जाएगी इससे रिलेटेड एंड आपको अपने ब्लॉगर को एडस्टेरा अकाउंट के साथ कनेक्ट कर लेना है। इसके साथ कनेक्ट किस तरीके से करना है, ब्लॉगर कैसे बनाना है, इससे रिलेटेड आपको मेरी एक वीडियो मिल जाएगी। आप मेरी वीडियोस में आ जाना और आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ये वाली एडस्टेरा का फुल कोर्स आपको मिलेगा। इसमें मैंने सारी डिटेल बताई है कि आप एडस्टेरा पे अकाउंट कैसे बना सकते हैं, ब्लॉगर पर अपना अकाउंट कैसे बना सकते हैं, अपने ब्लॉगर अकाउंट को एडस्टेरा से कनेक्ट करके एडस्टेरा की एड्स अपने ब्लॉगर अकाउंट पर किस तरीके से लगा सकते हैं। तो जाकर आप मेरे इस फुल कोर्स को देख लेना, ये सारा मेथड कर लेना। अब इतना करने के बाद आपको यहाँ पर Traffic लेकर आना है। ये वाला जो Traffic है ये आप किस तरीके से लेकर आ सकते हैं, जैसे कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, तीन प्लेटफॉर्म बताऊंगा। पहले प्लेटफॉर्म पर सबसे पहले आपको लेकर चलता हूं। सो उस प्लेटफॉर्म का नाम है लिंक्डइन। सो आपको क्या करना है, लिंक्डइन अकाउंट पर आना है एंड यहाँ पर आपको अपना खुद का अकाउंट क्रिएट करना है। यहाँ पर आप अपना अकाउंट जीमेल आईडी के थ्रू भी क्रिएट कर सकते हैं और अगर आपके पास कॉन्टैक्ट नंबर है तो उसके थ्रू भी आप यहाँ पर अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपने ब्लॉगर पर जो भी कंटेंट आप पब्लिश करते हैं उस सेम कंटेंट को आपको अपने लिंक्डइन अकाउंट पे डालना होगा। बट आपको ये बिल्कुल भी नहीं करना है, जैसे कि आपने ये लिंक यहां से कॉपी किया और ये कॉपी करने के बाद आप डायरेक्टली यहां पर आए, पोस्ट में आए और पोस्ट में आने के बाद आपने यहां से ये लिंक इस तरीके से पेस्ट किया और यहां पर पोस्ट डाल दिया। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका लिंक्डइन अकाउंट डेफिनेटली बैन हो जाएगा और आपको यहाँ से ज्यादा इंप्रेशंस भी नहीं मिलेंगे। तो किस तरीके से पोस्ट करना है वो मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको यहाँ पर लिंक्डइन जो वेबसाइट है इस पर Traffic कितना आता है मंथली का वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिमिलर वेब पर जाना है और यहाँ से आप इनका मंथली का Traffic चेक कर सकते हैं कि लिंक्डइन अकाउंट पर मंथली का Traffic कितना आता है। जैसे कि आपको यहाँ पे नजर आएगा Traffic है 1.9 बिलियन यहाँ पर Traffic आता है लिंक्डइन के ऊपर। ओके, अब अगर 1.9 बिलियन का Traffic आता है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर आप यहाँ पर अच्छे तरीके से अपना पोस्ट शेयर करेंगे तो आपको यहाँ से कितना Traffic मिलने वाला है। यूनाइटेड स्टेट्स की जो कंट्री रैंक है आप देख सकते हैं 15 है, कैटेगरी रैंक 6 है, ग्लोबल रैंक 15 है। अब Traffic सबसे ज्यादा यहाँ पर आता है यूनाइटेड स्टेट्स से 32% और फिर आता है इंडिया से 7% और उसके बाद आता है यूनाइटेड किंगडम से 6% और कनाडा एंड ब्राजील से 4 एंड 3% यहाँ पर Traffic आता है। टायर वन कंट्रीज है सारी। इंडिया को अगर हटा दें तो यूनाइटेड स्टेट, कनाडा और यूएसए और ब्राजील, ये सारी टायर वन कंट्रीज से आपको Traffic मिलेगा। तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर अर्निंग भी अच्छी होने के चांसेस हैं। अब यहाँ पर आपको कंटेंट कैसे पब्लिश करना है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो कंटेंट पब्लिश करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल पर आना होगा। आप यहाँ पर गूगल पर सर्च करना गूगल बार्ड, गूगल बार्ड आप लिखकर यहाँ पर सर्च कर देना तो जेमिनी है ये। अब इसका नाम इन्होंने चेंज कर दिया है, गूगल जेमिनी यहाँ पर इन्होंने कर दिया है। तो अब यहाँ पर आने के बाद आपको एक प्रॉम्प्ट डालना होगा कंटेंट लिखने के लिए। जो भी कंटेंट आप इससे लिखवाना चाहते हैं वो कंटेंट ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पर लिख के देता है, जैसे चैट जीपीटी भी आपको देता है। अब यहाँ से सपोज ये Earn Money Online से रिलेटेड हम यहाँ पर एक ब्लॉग लिख लेते हैं, Earn Money Online, और यहाँ पर आप ब्लॉग लिख देना इस तरीके से, तो ये आपको एक ब्लॉग लिख कर देगा Earn Money Online से रिलेटेड। अब आपको इसी ब्लॉग को सबसे पहले जाकर अपने ब्लॉगर पर पोस्ट करना है यहाँ पर, एंड यहाँ पे पोस्ट करने के बाद आपको लिंक्डइन पर पोस्ट करना है। अब लिंक्डइन पर मैं डायरेक्टली आपको लिंक्डइन पर ले चलता हूँ और वहां पे पोस्ट करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप इसको पोस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से ये पूरा कंटेंट इन्होंने लिख दिया है। अब आप इसको यहाँ से कॉपी कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं। मोर का ऑप्शन है, आप डायरेक्टली यहाँ से पूरे इसको कॉपी कर लेना। अब ये कॉपी हो गया। अब हम आ गए हैं लिंक्डइन के ऊपर एंड यहाँ पर स्टार्ट का ऑप्शन मिलेगा, बट आपको ये राइट एंड आर्टिकल का ये ऑप्शन मिलेगा, आपको आर्टिकल लिखना है यहाँ से। अब यहाँ से हम आपने अगर कोई पेज क्रिएट किया हुआ है तो पेज का ऑप्शन भी आएगा, अगर अपनी प्रोफाइल पर डालना चाहते हैं तो प्रोफाइल का ये ऑप्शन आ जाएगा। तो हम यहाँ से प्रोफाइल पर डालेंगे तो हम इसे नेक्स्ट कर देते हैं एंड यहाँ से गेट स्टार्टेड का ये ऑप्शन मिलेगा, आपको गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ से हमको क्या करना है, पूरा कंटेंट अपना इस तरीके से ऐड कर देना है। अब आपको यहाँ पर टाइटल भी ऐड करना होगा। यहाँ पर आप लिख सकते हैं I want title. सो आप टाइटल यहाँ से लिखेंगे तो आपको काफी सारे यहाँ पर टाइटल्स मिल जाएंगे उसी सेम टॉपिक से रिलेटेड। जैसे कि ये वाला एक टाइटल है, ये अच्छा लग रहा है तो आप इसको यहाँ से कॉपी कर लेना एंड लिंक्डइन पर आकर आप इस टाइटल को इस तरीके से यहाँ पर डाल देना। अब ये हमने यहाँ से टाइटल डाल दिया, कंटेंट भी हमने यहाँ से ऐड कर दिया। इस कंटेंट को आप अपने हिसाब से यहाँ पे एडजस्ट कर लेना। सो इतना करने के बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको अपने ब्लॉगर का ये वाला जो लिंक है ये आपको ऐड करना होगा। तो आ, आपको इसको यहाँ पर कॉपी करना होगा इस तरीके से, या आप किसी पर्टिकुलर पोस्ट के ऊपर अगर Traffic लेकर आना चाहते हैं, जैसे यहाँ पर ये मल्टीपल पोस्ट है, इनमें से आप किसी पर भी Traffic लेकर आना चाहते हैं तो इंडिविजुअल उस पोस्ट पर भी ला सकते हैं, या आप डायरेक्टली अपने इस वाले ब्लॉगर पर भी लेकर आ सकते हैं। जैसे कि ये वाला पेज है तो हम इसको कॉपी कर लेना, इस वाली पोस्ट पर आप क्लिक करेंगे तो इस पर क्लिक करेंगे तो ये इंडिविजुअल पोस्ट आपकी यहाँ से ओपन हो जाएगी। तो आपका ये वाला लिंक यहाँ से कॉपी कर लेना। अब यहाँ से मैं इसको यहाँ पर अभी पूरा ये वाला ही कॉपी कर लेता हूँ। हम चलते हैं लिंक्डइन के ऊपर। अब यहाँ से हमें इस पर ऐड करना होगा। आप कैसे ऐड करेंगे तो आपको ये सिलेक्ट करना होगा इस तरीके से, जहां पर भी आपको ऐड करना है अपना वेबसाइट का लिंक उसको आपको सिलेक्ट करना होगा। देन आपको यहाँ पे लिंक का ऑप्शन मिलेगा, आपको लिंक वाले ऑप्शन पर जाना है। टेक्स्ट आप ब्लैंक छोड़ देना, लिंक पर जाकर आप यहाँ से इस तरीके से ऐड कर देना और फिर आपका यहाँ से ये ऐड हो जाएगा। अब यहाँ से आप इस पर सिलेक्ट करना इस तरीके से, जिस भी कॉन्टेंट पर आप अपना लिंक लगाना चाहते हैं वहां पर ये आप इस तरीके से सिलेक्ट करना, लिंक वाला ऑप्शन आएगा और यहाँ से आप इसको ऐड करके अप्लाई कर देना। तो ये हमारा लिंक यहाँ पर लग गया है और इस पर लगाना चाहते हैं तो इस पर भी लगा सकते हैं इस तरीके से इंसर्ट लिंक करके। तो यहाँ से ये सारा का सारा आप जहां जहां पर भी अपना वेबसाइट का लिंक लगाना चाहते हैं वहां वहां पर आप लिंक इजीली इंसर्ट कर सकते हैं। सो ये लिंक जब आप इंसर्ट कर देंगे तो उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, उसके बाद जस्ट आपको ये पोस्ट डालनी होगी, शेयर करनी होगी। तो यहाँ पर आपने ये पोस्ट डाल दिया, अब आप इसको यहाँ से नेक्स्ट कर देना और नेक्स्ट करने के बाद आप इसे यहाँ से पब्लिश कर देना। जब ऐसे ही आप यहाँ से इसे पब्लिश कर देंगे तो आपके जितने भी फॉलोअर्स हैं लिंक्डइन के ऊपर या कोई जिसने भी आपको फॉलो नहीं किया उस तक भी आपका ये पोस्ट जाएगा। जो भी आपके पोस्ट पर क्लिक करेगा वो इस वाले पेज पर डेफिनेटली आएगा और उसके थ्रू आपको यहाँ पर ये Traffic मिलेगा। तो फर्स्ट प्लेटफॉर्म है लिंक्डइन, जहां से आप Traffic ले सकते हैं। अब मैं आपको लेकर चलता हूं सेकंड प्लेटफॉर्म के ऊपर जहां से आप Traffic ले सकते हैं, उसका नाम है क्वेरा। बहुत ही ज़्यादा फेमस वेबसाइट है। यहाँ पर आपको कोई क्वेश्चन आंसर्स नहीं पूछने हैं, कोई आपको डायरेक्ट पोस्ट नहीं करनी है। क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा। मैंने ऑलरेडी यहाँ पर किया हुआ है, तो मैं यहाँ पर डायरेक्टली इसको साइन इन कर लेता हूँ। तो ये मेरा अकाउंट यहाँ से ओपन हो गया है। अब हम सबसे पहले इसका Traffic चेक कर लेते हैं, इस वाली वेबसाइट पर कितना Traffic आता है। तो उसके लिए हम सिमिलर वेब पर चले जाते हैं। अब यहाँ से आप देख सकते हैं 845.5 मिलियन लोग आते हैं मंथली इस पर। काफी अच्छा खासा यहाँ पर Traffic है। और कंट्री चेक कर लेते हैं कहां कहां से आता है Traffic. यूनाइटेड स्टेट्स की जो रैंकिंग है वो 40 है, कैटेगरी रैंक 2 है, ग्लोबल रैंक यहाँ पर 55 है और Traffic आता है यूनाइटेड स्टेट्स से 41% और इंडिया से आता है 12%, यूनाइटेड किंगडम से आता है 6%, कनाडा से आता है 4.5%, ऑस्ट्रेलिया से आता है 3.1%। तो अच्छा खासा Traffic आता है टायर 1 कंट्रीज से, तो आप इस पर भी काम कर सकते हैं। इस पर आपको डायरेक्टली यहाँ पर जाकर कोई आंसर नहीं देना, कोई क्वेश्चन नहीं पूछना, कोई पोस्ट भी नहीं यहाँ पर डालनी। आपको क्या करना है, क्रिएट अ स्पेस का ये ऑप्शन मिलेगा, आपको अपना एक स्पेस क्रिएट करना होगा। जैसे कि मैंने यहाँ ऑलरेडी किया हुआ है, मैं आपको अपने स्पेस पर ले जाके दिखाऊंगा, बट उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ क्रिएट आप अपना स्पेस कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो आपको क्रिएट अ स्पेस पे जाना होगा, यहाँ पर आपको अपने स्पेस का नाम डालना होगा, डिस्क्रिप्शन डालनी होगी और क्रिएट कर देना होगा। जब आप क्रिएट पर क्लिक करेंगे तो आपका स्पेस क्रिएट हो जाएगा। अब boxput अर्निंग से रिलेटेड मैंने एक स्पेस क्रिएट किया हुआ है, मैं डायरेक्टली आपको यहाँ पे लेकर आ गया हूँ। ओके, अब आप यहाँ पर व्यूज भी देख सकते हैं और यहाँ पर मैं अपना कंटेंट डालता हूँ यूट्यूब का। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, ये पोस्ट वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको अपना कंटेंट पब्लिश करना है। अब यहाँ पर कैसे पब्लिश करेंगे, सेम आपको गूगल जेमिनी चैट जीपीटी पर जाकर कंटेंट लिखवाना है, यहाँ पर जाकर पेस्ट कर देना है। आप यहाँ पर जब कंटेंट पेस्ट करेंगे तो आपका जो ब्लॉगर है, ब्लॉगर पर जो आपका पोस्ट है उस पर आपको हाइपरलिंक लगाना है, उसको वहां से कॉपी करना है एंड then आपको यहाँ पर क्वेरा पर डालना है एंड लास्ट में आपको लिखना है फॉर मोर डिटेल विजिट। आप इस तरीके से यहाँ पर लिखकर और यहाँ पे इस तरीके से कर लेना एंड इसके बाद आपको ये यहाँ से कॉपी कर लेना और ये कॉपी करने के बाद यहाँ से आपको डायरेक्टली अपना लिंक लगा देना है वेबसाइट का, तो वो इस तरीके से आ जाएगा। तो जो भी आपका कंटेंट यहाँ से रीड करेगा वो इस लिंक पर डेफिनेटली क्लिक करेगा, फिर वो आपके ब्लॉगर पर जाएगा एंड आपको Traffic मिल जाएगा। So second top most website जहां से आप Traffic ले सकते हैं, ऑर्गेनिक Traffic आपको यहाँ से मिलेगा, डायरेक्ट Traffic भी आप इसको बोल सकते हैं। तो दूसरी वेबसाइट ये हो गई। अब चलते हैं फाइनल वेबसाइट पर, थर्ड वेबसाइट पर जहां से आप Traffic ले सकते हैं। उसके लिए आपको गूगल पर आना होगा और गूगल पर आपको लिखना होगा मीडियम। आप मीडियम यहाँ पर लिखकर एंटर कर देना, ये वेबसाइट आपको यहाँ से मिलेगी, इस पर आपको क्लिक करना होगा। अब सबसे पहले इसका हम Traffic चेक कर लेते हैं। सो Traffic आप सिमिलर वेब पर जाकर चेक कर सकते हैं। इसका भी Traffic आप देख सकते हैं 168.4 मिलियन मंथली Traffic है, जैसा कि आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा। कंट्री रैंकिंग यूनाइटेड स्टेट्स की है दो सौ तिरासी, कैटेगरी रैंक दो, ग्लोबल रैंक 324। अब Traffic कहाँ से आता है? यूनाइटेड स्टेट्स से 25%, इंडिया से 9%, यूनाइटेड किंगडम से 4%, कनाडा से 3% और ताइवान से 2%। अब इस पर आपको काम कैसे करना है, इस पर काम करना है तो उसके लिए आपको गेट स्टार्टेड का ये ऑप्शन मिलेगा, आपको गेट स्टार्ट करना है। अगर आपको अपना अकाउंट बनाना है, बहुत सिंपल है, गूगल से साइन अप कर सकते हैं, फेसबुक से कर सकते हैं या अपना मैनुअली डिटेल्स ऐड करके भी यहाँ से आप कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी इस पर अपना अकाउंट क्रिएट किया हुआ है तो मैं साइन इन कर लेता हूँ, साइन इन विद गूगल कर लेता हूँ, अपना जीमेल आईडी सिलेक्ट कर लेता हूँ जिससे मैंने इस पर अपना अकाउंट क्रिएट किया हुआ है। तो यहाँ से ये मेरा अकाउंट बन जाएगा। सो इस तरीके से ये मेरा अकाउंट यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप अपने ब्लॉग्स शेयर कर सकते हैं। अब यहाँ पर ब्लॉग जो शेयर करना है आपको वो कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपको सबसे पहले ये राइट वाला ऑप्शन है, आपको राइट पर क्लिक करना है एंड इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना कंटेंट डालना होगा। तो उसके लिए गूगल जेमिनी, चैट जीपीटी, जहां से भी आपको कंटेंट लेना है वहां से आप कंटेंट ले सकते हैं। जैसे कि ये वाला टाइटल है, इस टाइटल को कॉपी किया एंड यहाँ पर आपने टाइटल ऐड कर लिया। अब टाइटल ऐड करने के बाद आपको क्या करना है, सो मैंने यहाँ पर एक प्रॉम्प्ट डाल दिया, मुझे इस टाइटल पर एक आर्टिकल चाहिए। सो यहाँ पर ये आर्टिकल मुझे मिल जाएगा कंप्लीट इस तरीके से एंड यहाँ पर मैं लास्ट में इसको कॉपी कर लूंगा। यहाँ से ये कॉपी का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ से इसे कॉपी करना है एंड then आपको फिर मीडियम पर आना होगा, यहाँ पर क्लिक करके इस तरीके से आपको वो पूरा कंप्लीट आर्टिकल डाल देना होगा। अब यहाँ से ये वाला आपने टाइटल लिया था तो इस टाइटल को कॉपी करना है, आपको गूगल पर आकर सर्च करना होगा इस तरीके से एंड then images पे चले जाना। इमेजेस पे जाएंगे तो यहाँ से आपको काफी सारी इमेजेस मिल जाएंगी जिनमें से आप कोई एक इमेज यहाँ से लेके यूज कर सकते हैं। जैसे ये वाली इमेज हम ले लेते हैं, तो इस इमेज को हम यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं। तो ये इमेज हमारे यहाँ से डाउनलोड हो जाएगी और फिर आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। ये प्लस का ऑप्शन मिलेगा, प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करके इमेज के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से इमेज सिलेक्ट कर लेना और यहाँ से आपकी इमेज इस तरीके से आ जाएगी। अब आपको यहाँ पर अपनी वेबसाइट का लिंक ऐड करना होगा। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि लिंक कैसे ऐड आप यहाँ पर कर सकते हैं। सो लिंक ऐड करने के लिए मैं सबसे पहले आपको यहाँ पर पूरा कंटेंट सिलेक्ट करना होगा जहां पर भी आपको ऐड लगाने हैं। जैसे कि नीचे आ जाता हूं मैं, ये वाला जो ब्लैक में लिखा हुआ है इस पूरे कंटेंट को आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ से लिंक का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना। यहाँ पर आपको अपना लिंक पेस्ट करना होगा। कौन सा लिंक? अपने ब्लॉग का लिंक। तो ये ब्लॉग का लिंक हम कॉपी कर लेते हैं और मीडियम पर आ जाते हैं एंड then अब वन बाय वन हम यहाँ पर अपने लिंक को ऐड करेंगे। इस तरीके से आपको ऐड करना है इसको और ये ऐड हो गया। एंड इस पर भी आपको इस तरीके से ऐड करना होगा। इस तरीके से आप लिंक अपना ऐड कर देना जहां पर भी ऐड करना चाहते हैं। फिर आपको ये पब्लिश का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ से इसे पब्लिश कर देना है। जैसे आप इसे यहाँ से पब्लिश करेंगे तो फिर जो भी इस वाले कॉन्टेंट को रीड आउट करेगा वो इन ब्लैक वाले पर डेफिनेटली क्लिक करेगा, तो वो रिडायरेक्ट हो जाएगा आपके ब्लॉग पर एंड आपको Traffic मिल जाएगा। सो ये तीन प्लेटफॉर्म थे जो बिल्कुल फ्री में आपको Traffic दे सकते हैं आपकी वेबसाइट के लिए। अगर आपको अपनी वेबसाइट पर Traffic चाहिए और आपको अर्निंग अच्छी खासी करनी है तो इन तीन प्लेटफॉर्म पर आज से ही आप काम स्टार्ट कर सकते हैं। सो I hope कि आपको सारी डिटेल समझ में आ गई होगी। अगर आपको सब कुछ समझ में आ गया है कि किस तरीके से आप अपनी वेबसाइट के ऊपर Traffic ले सकते हैं इन तीन प्लेटफॉर्म्स के थ्रू एंड आपको लगा कि थोड़ा बहुत भी इंफॉर्मेटिव है ये वीडियो, सो आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कर लेना एंड मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अब आप लोगों से मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अगर आप ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं तो आपको मेरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी earn money online by Boxput. इस प्लेलिस्ट को आप देख सकते हैं एंड ऑनलाइन अर्निंग करना स्टार्ट कर सकते हैं। एंड website traffic से रिलेटेड डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स मैं शेयर करता हूं, जाकर आप मेरी website traffic से रिलेटेड भी प्लेलिस्ट देख सकते हैं। Thank you so much for watching this video. Thank you.